बस साथ रख जोशुद है सावन का महीना देवों के देव महादेव को समर्पित है इस महीने में भगवान शिव और मा पार्वती की विशेश पूजार चना करने का विधान है साथ ही कामवड यात्रा की शुरुआत होती है यात्रा के दौरान शिव भक्तों में बेहत खास उत्सा देखने को मिलता है कामवड यां हरिद्वार से गंदाजल लाकर सावन शिवरातरी पर अपने क्षेतर के शिव मंदिरों में विराजमान में शिवलिंग का जलाभीशिक कर उपासना करती है यात्रा के दौरान कावड को जमीन पर नहीं रखना चाहिए अगर आपको विश्राम या शौच आदी कार्य के लिए रुखना पड़ी तो कावड को उचे स्थान पर रखें इसके अलावा बिनासनान करे कावड को छुना वर्जित है कावड यात्रा के दौरान मास मदिरा और तामसिक भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए भक्ती भाव के साथ यात्रा करनी चाहिए किसी के प्रती मन से गलत विचार धारण नहीं करने चाहिए पंचांग के अनुसार आशार पूर्णिमा 21 जुलाई को पड़ रही है इसके अगले दिन यानी 22 जुलाई से सावन का महीना शुरू होगा साथ ही इसका समापन 19 अगस्त 2024 को होगा पंचांग के अनुसार इस बार कामवड यात्रा की शुरुआत 22 जुलाई 2024 से होगी वहीं इसका समापन 2 अगस्त 2024 यानी सावन शिवरात्री के दिन होगा